भारतीय नववर्ष मात्र साल या तिथि का बदल जाना नहीं है, यह भावनाओं का क्षणिक ज्वार भी नहीं है। इस सबसे अलग यह सुखद परिवर्तन का वह कल्प है जो मूर्त अमूर्त, जड़ चेतन, निराकार साकार, दीर्घ सूक्ष्म सभी को अपने आगमन की आहट से सुवासित करता है। नवचेतना से अनुप्राणित कर देने वाले अवसर के स्वागत में प्रकृति स्वयं पलक पावने बिछाती है। मंगलमय क्षितिज पर अनुपम सौंदर्य के साथ पधारे नववर्ष की मंगल वेला पर मलय समीर न केवल खुद बहता है अपितु हम सभी को बहा ले जाता है। नववर्ष के आगमन की मधुरिम आहट को होली से रामनवमी तक संपूर्ण देश में आयोजित आनंद उत्सवों से ही अनुभव किया जा सकता है। यह सुखद संयोगों की ऐसी श्रृंखला है जिसका शुभारंभ पावन पर्व होली के आनंद से ही हो जाता है। नववर्ष के पहले दिन से 9 दिनों तक नवरात्रि का विशेष पूजन शक्ति अर्जन के लिए किया जाता है। प्रकृति भी लगभग एक माह तक आनंद सागर में डुबकी लगाती अनुभव की जा सकती है। पौधों में नई नई कोपलें और पत्तियां निकलती हैं तथा ऋतुराज बसंत की मनोहारी छटा देखते ही बनती है। वास्तविक अर्थों में भारतीय नववर्ष का श्रद्धा, उल्लास तथा उपासना का अनूठा संगम भारतीय सनातन संस्कृति की श्रेष्ठता और गौरव का प्रतीक है। वर्तमान समय में विश्व में 70 से अधिक कालगणनाएं प्रचलित हैं। उनसे संबंधित देशों में उनके नववर्ष अपनी अपनी परंपराओं के अनुसार आते हैं और अपने अपने देश की सांस्कृतिक और धार्मिक रीति रिवाजों और मान्यताओं के अनुसार मनाए जाते हैं। परंतु इन सभी कालगणनाओं का आधार सारे ब्रह्मांड को व्याप्त करने वाले काल तत्व को न मानकर व्यक्ति, घटना, वर्ग, संप्रदाय अथवा देश विशेष को आधार माना गया है। इसके विपरीत भारतीय कालगणना ग्रह नक्षत्रों की गति पर आधारित है। भारतीय परंपरा में प्रत्येक मास की पूर्णिमा को जो नक्षत्र होता है उसी नक्षत्र के नाम पर महीने का नाम रखा जाता है। चित्रा नक्षत्र के आधार पर चैत्र, विशाखा नक्षत्र के आधार पर बैसाख, ज्येष्ठा नक्षत्र के आधार पर ज्येष्ठ, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के आधार पर आषाढ़, श्रवण नक्षत्र के आधार पर श्रावण, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र के आधार पर भाद्रपद, अश्विनी नक्षत्र के आधार पर अश्विनी, कृतिका नक्षत्र के आधार पर कार्तिक, मृगशिरा नक्षत्र के आधार पर मार्गशीर्ष, पुष्य नक्षत्र के आधार पर पौष, मघा नक्षत्र के आधार पर माघ एवं उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र के आधार पर फाल्गुन मास का निर्धारण किया गया है।
पौराणिक विवेचन के आधार पर ब्रह्मा जी की आयु के दो प्रारब्धों में से यह द्वितीय प्रारब्ध है। इस समय श्वेत बारह कल्प चल रहा है। कल्प को ब्रह्मा जी की आयु का एक दिन माना गया है, परंतु यह कालगणना की एक इकाई भी है। एक कल्प में 14 मनवंतर, एक मनवंतर में 71 चतुर्युग तथा एक चतुर्युग में 43,20,000 वर्ष होते हैं, जिसका भाग सतयुग, भाग त्रेता, भाग द्वापर तथा भाग कलयुग होता है। इस समय वैवस्वत नामक मनवंतर का 28वां कलयुग है। हमें स्मरण होगा कि महाभारत का युद्ध समाप्त होने के 36 वर्षों बाद भगवान श्री कृष्ण ने महाप्रयाण किया था। उस समय द्वापर युग समाप्त हुआ था। यह घटना ईस्वीय सन प्रारंभ होने से 3102 वर्ष पहले की है। मान्यता है कि श्री कृष्ण भगवान के दिवंगत होते ही कलयुग प्रारंभ हो गया था। इसी कारण ईस्वीय सन में 3102 वर्ष जोड़ने पर कली संवत या युगाब्द की गणना होती है। ब्रह्म पुराण में यह भी लिखा गया है कि ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना भी इसी दिन की है। चैत्र मासे जगद ब्रह्मा ससर्ज प्रथमे हनि, शुक्ल पक्षे समग्रंतु तदा सूर्योदय गति। इस काल गणना का पौराणिक आख्यान बहुत समृद्ध है। चैत्र शुक्ल प्रतिपदा ब्रह्मा जी द्वारा सृष्टि रचना का दिन होने के साथ ही प्रभु श्री रामचंद्र का राज्याभिषेक दिवस, धर्मराज युधिष्ठिर का राजतिलक दिवस, सम्राट शालिवाहन का शक संवत प्रारंभ, स्वामी दयानंद द्वारा आर्य समाज की स्थापना का दिवस भी है। इतिहास में विवरण मिलता है कि इसी दिन सम्राट विक्रमादित्य ने श्रेष्ठ राज्य की स्थापना की थी, जिनके कारण न्याय के आसन को आज भी विक्रमादित्य का सिंहासन कहा जाता है। विक्रम संवत चैत्र शुक्ल प्रतिपदा को ही प्रारंभ होता है। इसी की भारत में सर्वाधिक स्वीकार्यता है। यह संवत भारतीय समाज व्यवस्था में समस्त संस्कारों, पर्वों एवं त्योहारों की आधारशिला है। सृष्टि का प्रारंभ दिवस हमारे परम पूज्य संघ निर्माता डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार जी का जन्म दिवस भी है। किसी भी परिवर्तन के लिए दृढ़ संकल्प, उस संकल्प को अपने जीवन का एकमात्र लक्ष्य मानकर उसके लिए संपूर्ण समर्पण करने की सिद्धता, तथा उसे अपने भव्य लक्ष्य संकल्प के अनुसार अपने स्वयं के जीवन में जो अनुकूल है उसको बढ़ाते हुए तथा जो प्रतिकूल है उसको निकालते हुए अपने जीवन को उस ध्येय के योग्य बनाना जैसी तीन बातें महत्वपूर्ण होती हैं। और इन तीन बातों की प्रेरणा हमको संघ शिल्पी डॉक्टर हेडगेवार जी के जीवन से प्राप्त होती है। भारतीय नववर्ष देश के विभिन्न हिस्सों में अलग-अलग तिथियों में मनाया जाता है। पंजाब में वैशाखी, आंध्र प्रदेश में उगादी, तमिलनाडु में विशु, कश्मीर में नवरेह, महाराष्ट्र में गुड़ी पड़वा, कर्नाटक में उगाड़ी, पूर्वोत्तर में सजीबू चेईराओबा, सिंधु उत्सव चैटीचंद के रूप में इसका आयोजन विभिन्न तिथियों तथा विविध नामों से किया जाता है। इसी माह में दक्षिण भारत में पोंगल, सूर्य प्रदेश अरुणाचल में लोसार, बंगाल में बोंगाब्दो तथा असम में बिहू के रूप में उन प्रदेशों का नववर्ष प्रारंभ होता है जो भारत की बहुरंगी संस्कृति का नाद जान पड़ता है। नववर्ष के पहले दिन से 9 दिनों तक नवरात्रि का विशेष पूजन शक्ति अर्जन के लिए किया जाता है।